Hello दोस्तों, मेरा नाम AustinEndO है और ये वीडियो में आप सभी का स्वागत है गाइस। ये वीडियो में ये बताना चाहूँगा कि आप अपना सबटाइटल डिले और Hasten, डिले मतलब गाइस कैसा होता है कि आपका जो सबटाइटल है वो लेट आता है कभी-कभी और ऑडियो पहले आता है ना, तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ऑडियो आगे जाता है और सबटाइटल पीछे रह जाता है, मतलब सबटाइटल पहले आता है बाद में ऑडियो आता है। तो ऐसा अगर इशू रहेगा तो ये वीडियो आपके लिए ही है, तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो से मदद मिलेगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए हुए। सो, मैं मेरे पास एक वीडियो है जहाँ पे आ, ये कुछ Hasten का प्रॉब्लम है। Hasten मतलब क्या, मेरा सबटाइटल पहले आता है और ऑडियो बाद में आता है, तो ऐसा इशू है। तो इसमें मैं कैसे एडजस्ट करूँगा मैं वो आपको बताना चाहूँगा। Hasten भी बताऊँगा जो मेरा इशू है और डिले भी बताऊँगा। तो देखते रहिए ये वीडियो गाइस एंड में, एंड तक देखिए ना तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि क्या प्रोसीजर है और क्या है, ठीक है। तो मैं अभी ये वीडियो प्ले करके आपको दिखाऊंगा क्या इशू है इसमें एग्जैक्टली। तो देखो आप जैसा देख सकते हैं वीडियो में कि आप देख सकते हैं कि इधर डायलॉग है I think I should make a list, पर यहाँ पे गाइस कोई बात नहीं कर रहा है ये वीडियो में, मतलब सबटाइटल मेरा पहले आ रहा है और ये जो बात करेंगे अभी I think I should make a list वो बाद में किया जाएगा। तो ये Hasten का प्रॉब्लम है, मतलब subtitles जल्दी ही आ रहे हैं यार और मेरा ऑडियो बाद में आ रहा है। तो आप समझ रहे हैं मेरी बात। तो इसका उल्टा भी होता है कभी-कभी, उसका भी सोल्यूशन मैं आगे मेरे वीडियो में बताऊंगा। तो अब मैं वीडियो प्ले करके आपको दिखाऊंगा अभी कि कितना सेकंड का डिले, आपको अभी काउंट करना है कि आपका कितना सेकंड का डिले। तो जैसे मैं प्ले करूंगा तो आप मेरे साथ प्लीज़ काउंट कीजिएगा, ठीक है। तो अभी मैं कभी भी ये वीडियो प्ले करूंगा, तो अभी काउंट कीजिएगा इस मेरे साथ और देखते हैं कितना सेकंड का ये Hasten का प्रॉब्लम है ना तो डिले का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो मैं प्ले करूंगा अभी वीडियो और मैं ये वीडियो रोकूंगा जब ये I think I should make a list का जब डायलॉग बोलेगे बोलेगा वो बच्चा जब बोलेगा तभी मैं मैं ये वीडियो रोकूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, one two three four five six seven eight और नाइन। नाइन। तो तो गाइज आप देख सकते हैं कि नौ सेकेंड मतलब बराबर नौ सेकेंड के बाद वो बच्चे ने वो डायलॉग बोल दिया। तो आप देख सकते हैं गाइस कि Hasten का जो प्रॉब्लम है ना तो डिले का जो प्रॉब्लम है वो नाइन सेकेंड्स का है गाइस। मतलब मेरा सबटाइटल और मेरा ऑडियो जो एग्जैक्टली आया उसके बीच का अंतर है नौ सेकेंड, आपने वीडियो में भी देखा। तो अभी इसको कैसा फिक्स किया जाए, आ, तो आप तो आप मुझे फॉलो कीजिए इसमें। तो अब मैं मेरा माउस पॉइंटर जो है उसको ध्यान दीजिए।
अभी आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे तीन, देखिए तीन लाइन का आइकन है सिंक्रोनाइजेशन करके। देखिए मैं रखूँगा, देखो शो एक्सटेंडेड सेटिंग्स ऐसा कुछ दिखाएगा, तो उस पर आप दबा दीजिए, वो तीन लाइन है तो ये सेक्शन आ जाएगा। अभी इसमें आपको क्या करना है, सिंक्रोनाइजेशन टैब में जाना है जो एंड में एकदम राइट में, आप आप देख भी सकते हैं हाईलाइट किया है मैंने, तो उस पर क्लिक कीजिएगा और अभी आपका आएगा सबटाइटल ट्रैक सिंक्रोनाइजेशन, ठीक है। अभी ये सबटाइटल ट्रैक सिंक्रोनाइजेशन में आपको बताना है कि आपका कितना Hasten हुआ है, कितना डिले हुआ है, वो बताना। अब मेरे केस में Hasten है क्योंकि सबटाइटल पहले आ रहा है तो वो Hasten हो गया केस। तो मैं क्या करूँगा, उधर जीरो सेकेंड है ना, तो उधर मैं नाइन सेकेंड्स कर दूंगा, ठीक है। तो जितना मेरा डिले है उतना मैं दिखाऊंगा। देखो अभी नाइन सेकेंड्स डिलेड हो गया है, तो अभी जो मेरा Hasten था वो पीछे आके नाइन सेकेंड्स डिले हो जाएगा, तो जिससे मेरा प्रॉब्लम फिक्स होगा, ठीक है। ओके सो एक्चुअली गाइस मैं ये आपको दिखा नहीं पाऊँगा क्योंकि ये वीडियो में एक ट्रैक uh, था, वो एक गाना था बैकग्राउंड में, तो उसकी वजह से मेरे को कॉपीराइट क्लेम का बहुत प्रॉब्लम हो गया यार ये वीडियो में, तो मुझे वो हटाना पड़ा। पर आप ज़रूर ट्राई कीजिए गाइज, मैंने इसका इंग्लिश वर्जन भी बनाया है जिसमें मैंने एक्सप्लेन भी किया है। और अगर आपका प्रॉब्लम उल्टा है ना गाइज, अगर डिले हो रहा है, डिले मतलब आपका अगर ये है तो आप माइनस साइन डाल दीजिए तो Hasten हो जाएगा, ठीक है। मतलब अगर आपका इशू उल्टा है, मतलब अगर आपका ऑडियो पहले आ रहा है, बात पहले हो रही है और आपका सबटाइटल बाद में आ रहा है उसका नीचे, तो आप माइनस साइन डाल दीजिए सिंपल, इतना इतना बस कर दो और आपका डिफरेंस वो आप काउंट कर लो आपकी वीडियो में, ठीक है। तो ऐसा ऐसे तरीके से आप डिले और Hasten दोनों आप ये वीडियो में मतलब ऐसा फिक्स कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आप मुझे समझे होंगे गाइस। मैं अपना बेस्ट दिया थोड़ा ट्राई करने का, समझाने का। आई होप मैंने ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाया वीडियो को। uh, तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ ये गाइस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। I am sorry guys, मैं प्रूफ नहीं बता पाया आपको, ये कॉपीराइट का बहुत बड़ा इशू रहता है ना। तो uh, मेरा 2017 में भी मैंने वीडियो बनाया था पर उसको कॉपीराइट पड़ गया, हंड्रेड के से ज़्यादा व्यूज़ थे उसको, तो यार ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा गाइस, सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आप नए हैं मेरे चैनल में। और मिलता हूँ गाइस अगले वीडियो में, तब तक के लिए गाइस अपना ख्याल रख रख रखो सब और टेक केयर गाइस, बाय।